नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ। ODISHA के BALASORE ज़िले में दिनांक 2 जून 2023 को हुई भयंकर रेल हादसे की, जो BALASORE में हुआ। इस दुर्घटना में एक मालगाड़ी और दो सुपरफास्ट ट्रेनें टकराई हैं। पहले हम लोग सुना करते थे कि दो ट्रेनें टकराई हैं। ये अत्यंत ही दुखद दुर्घटना हुई है, न केवल अपने देश के लिए वरन इसकी गूंज दुनिया के बहुत बड़े हिस्से में भी गई है। दुनिया के लगभग बहुत से देशों के शासकों ने संवेदना प्रकट की है। इस घटना पर कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये मानवीय पहलू से इस पर विचार किया जाना चाहिए कि जो परिवार प्रभावित हुए हैं, जिनके परिवार से कोई ना कोई सदस्य गुजर गए, उस परिवार के लिए अब सरकार क्या कर सकती है। रेल मंत्रालय ने मृतक परिवार, लगभग मृतकों की संख्या 275 288 कही जा रही है सरकारी सूत्र के अनुसार, और लगभग 1100 से ऊपर लोग अभी भी घायल हैं, जिसमें बहुत लोग सीरियस हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अनाथ हो गए। ये एक अच्छी बात है कि एक उद्योगपति श्री गौतम अदानी जी ने घोषणा की है कि जो बच्चे अनाथ हुए हैं उनके पढ़ाई का पूरा खर्चा वो उठाएँगे। हो सकता है कि और भी उद्योगपति इसमें सामने आए कि प्रभावित परिवारों को सरकारी मुआवजे के अतिरिक्त अलग भी मुआवजा राशि दी जाए। जिन जिन राज्यों के लोगों की, यात्रियों की मृत्यु हुई है, उसमें निश्चित तौर पर उन राज्य सरकारों को भी उन मृतक परिवार को अलग से मुआवजा राशि देनी चाहिए। इसके साथ ही जो मैं कल देख रहा था सोशल मीडिया पर कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कभी एक डायरेक्शन दिया था कि रेल दुर्घटना में जो मृत्यु होती है तो उसमें हो सकता है कि उसमें ऐसे भी लोग हों जिनके पास कोई टिकट नहीं रहा हो, लेकिन मानवीय दृष्टिकोण से वैसे यात्रियों की के संबंध में भी वही नीति अख्तियार की जानी चाहिए जो वैध टिकट के साथ यात्रा कर रहे थे, क्योंकि वो भी मृत्यु के आगे उसमें गए हैं और उसमें मृतक परिवार को निश्चित तौर पर मुआवजा राशि मिलनी चाहिए। मैं वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में बिहार के दरभंगा ज़िले में एक प्रशासनिक पद पर था। मुझे याद है कि 16 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे को दरभंगा ज़िले के हायाघाट और थलवारा स्टेशन के बीच दो ट्रेनों, पैसेंजर ट्रेनों की टक्कर हुई थी। उसकी गति धीमी थी, लेकिन उस दुर्घटना में भी मुझे जहाँ तक याद है कि लगभग 50 व्यक्तियों की मृत्यु हुई थी।
तत्कालीन माननीय रेल मंत्री श्री जफीर जाफ़र शरीफ साहब वहाँ आए थे। उस वक्त बिहार में जनता दल की सरकार थी और माननीय लालू प्रसाद जी मुख्यमंत्री थे। सरकार की ओर से जो मुआवजा राशि मिलनी थी, चाहे रेल मंत्रालय से हो या बिहार सरकार से, वो तो अलग है, मुझे मुआवजा राशि नहीं याद है। लेकिन एक जो मानवीय दृष्टिकोण से जो फैसला हुआ था बिहार सरकार का, वो काबिल तारीफ़ है कि जितने भी मृतक परिवार थे, उन परिवार से एक एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी गई थी और जिला पदाधिकारी दरभंगा ने बिहार कैबिनेट के डिसीजन के बाद नौकरियां दी थी। चूँकि मैं <clears throat> मैंने बाद के वर्षों में कार्यालय में उस पीड़ित परिवार के सदस्य को नौकरी करते देखा। ये बहुत बड़ी चीज़ है। मैं अनुरोध करता हूँ एक भारतीय नागरिक के रूप में भारत सरकार से, रेल मंत्रालय से और उन सभी राज्य सरकारों से जहाँ के लोगों की मृत्यु हुई है कि मृतक परिवार से कम से कम एक एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जानी चाहिए। वो चाहे वो रेलवे में दी जाए, केंद्र सरकार के अन्य विभागों में, मंत्रालयों में दी जाए या राज्य सरकार के विभाग में हो, और जो शैक्षणिक स्तर हो उसमें कम से कम ग्रुप सी और डी के पदों पर नौकरी मिल जाने से उस पीड़ित परिवार को एक बहुत बड़ा संबल जीवन के लिए मिलेगा। और जो बच्चे अनाथ हो गए हैं, न केवल उनके रहन सहन, उनके पूरी ज़िंदगी जब तक कि वो अपने पैरों पर खड़े नहीं होते हैं, बालिग होकर वो नौकरी नहीं प्राप्त करते, उनके शिक्षा की व्यवस्था, उनके रहन सहन की व्यवस्था भी सरकार को करनी चाहिए। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।